नमस्कार मैं हूँ Mr. Stock तो दोसो पेटियम की पैनेंट कमपनी 197 Communication के शेर में निवे सब तक IPO निवे शकों के लिए एक बुरा दाव साबित हुआ है बतादे कि पेटियम के शेर ये सू प्राइस के मुकाबले करीबन 75% डिसकाउंट पर है हाला कि Market Expert इस पर अभी भी भरोसा बनाई हुए है एनेलिस्ट के मुकाबले ये शेर 1400 रुपे के भाव पर पहुं सकता है दोसो IPO निवे शकों को पेटियम के शेर 2150 रुपे के भाव पर मिले थे जबकि अभी की समय में ये शेर 500 रुपे से 600 रुपे की बीच ट्रेट कर रहा है चले जानते हैं कि आखिरकार लोग पेटियम के शेर पर भरोसा अभी भी क्यू कर रहे हैं तो दोसो पेटियम 810 रुपे के भाव पर करीबन 1.05 करोड एक्विडी शेर का बाइबेक करेगी एनिलिस्ट के मताबिक बाइबेक के फैसले से मुनाफे और कैस जेनरेशन रोड मैप और तोर बड़े निविसक से जुड़ी चिंताएं भी दूर होंगी वहीं मैनेजमेंट का कैपिटल एलोकेशन को लेकर कॉनफिडेंस भी बढ़ेगा दोस्तो जेपी मॉर्गन के रिसर्च के मताबिक मैनेजमेंट ने विद्वर्स 23-24 के दूसरे तिमाही में ब्रेक इवन हासिल करने का जो टार्गेट रखा है वो पूरा हो सकता है इसी की वज़ेसे इसका जो टार्गेट है 1400 रुपे दिया गया है जो की मौजुदा भाव से 156% अपसाइड है अब सवाल या आता है की आखिरकार ये शेर इतना जादा नीचे क्यों गिर रहा है तो दोस्तो पेटेम के शेरों के लिए लॉक इन पिरेट खतम होने के बाद बिकवाली के चलते इसमें जो दबाव है वो बढ़ा है इसके लावा NPCI यानि की National Payment Corporation of India UPI Payment के जरिए पेइमेंट की लिमिट तैक करने पर विचार कर रही है और इसके चलते भी हमें पेटेम के शेर में दबाव दिख रहा है हाले कि दूस्तो आप कमेंट करके बताए कि आपको पेटेम के शेर में कितने का profit या फिर कितने का loss हो रहा है दूस्तो कौन से company के शेर कब आए करना है या फिर कौन से company का शेर कब sell करना है तो आप हमारे टेलेग्राम चैनल को follow कर सकते हैं तो दूस्तो इस वीडियो में फिलाल इत्ता ही मिलते नेक्स वीडियो में